दोस्तों Xiaomi ने चाइना मार्केट पे लॉन्च कर दिया है Redmi series के अंदर तीन स्मार्टफोन। इसमें से एक है 4G variant और दो है 5G variant. इसमें से जो एक 4G variant है वो Redmi Note 9 4G, दूसरा है Redmi Note 9 5G और Redmi Note 9 Pro 5G। अब ये जो Redmi Note 9 4G variant है ये भारत में शायद Poco M3 के नाम से आएगा। अब ये जो तीन स्मार्टफोन है इसका डिफरेंसेस भी आपको मिलेगा प्राइस में और स्पेक्स एंड फीचर्स में। तो चलिए देख लेते हैं इन तीनों स्मार्टफोन में आपको क्या मिलता है, कब तक ये भारत में आएगा और कौन से प्राइस में आएगा। मेरा नाम है सुमन, तो चलो शुरू करा जाए। जो पहला स्मार्टफोन है वो Redmi Note 9 4G और ये शायद भारत में Poco M3 के नाम से आएगा। इसमें से कुछ जो डिजाइन पीछे का वो चेंज किया जाएगा अगर ये Poco M3 के नाम से आता है तो। तो इसका अगर आप डिजाइन देखोगे तो आपको यहाँ पे कैमरा का जो मॉड्यूल है वो दोनों स्मार्टफोन से कुछ अलग है। यहाँ पे आपको तीन कैमरास मिलता है, पॉलीकार्बोनेट का डिजाइन मिलता है, प्लास्टिक डिजाइन मिलता है और वाटर रिपेलेंट कोटिंग के साथ यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको मिलेगा। अभी इसी के साथ यहाँ पे जो 6.53 इंचेस का डिस्प्ले दिया है इसमें आपको वाटर ड्रॉप नॉच मिलता है और साथ में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन और 400 निट्स मैक्स ब्राइटनेस के साथ यहाँ पे आता है। बेजल्स काफी कम है और वाइड वाइन L1 का सपोर्ट भी है, फुल एचडी प्लस डिस्प्ले। अभी इस फोन में आपको जो वेरिएंट मिलता है वो चार जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी, छह जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी, आठ जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी, आठ जीबी, दो सौ छप्पन जीबी, इस तरह का वेरिएंट आपको मिलता है। और जो आपको UFS 2.1 इस स्टोरेज टाइप मिलता है। अब हाँ, ये जब भारत में Poco M3 के नाम से आएगा, जो चार जीबी उसमें UFS 2.1 मिलेगा, UFS 2.2 छह जीबी वाला वेरिएंट में आपको मिल जाएगा। Dedicated micro SD card slot इस बार आपको यहां पे मिलेगा। ये फोर जी वेरिएंट है और यहां पे आपको साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा, फेस अनलॉक भी मिलेगा। अब इसका प्रोसेसर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 662 ये प्रोसेसर मिल जाएगा। अब हाँ, इसमें अगर आप एंटुटू बेंचमार्क स्कोर देखोगे तो ये 665 से बहुत ही आगे है, थोड़ा बहुत तो आगे ही है। तो ये प्रोसेसर आपको ठीक ठाक देगा इस प्राइस रेंज में। और ये लेटेस्ट प्रोसेसर है 2020 का, 11 नैनोमीटर फिनफेट टेक्नोलॉजी पे ये आधारित है। एड्रीनो 610 ये जीपीयू भी मिलता है। साथ में इसका जो कैमरा 48 मेगापिक्सल का आपको सेंसर मिलता है, प्राइमरी सैमसंग ISOCELL sensor. उसी के साथ यहां पे आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर मिलता है। सामने में आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। 4K video recording आप नहीं कर सकते हो। और इसी के साथ आपको यूएसबी टाइप सी और आपको यहां पे आईआर ब्लास्टर 3.5 mm जैक भी मिलता है। तो यहाँ पे बैटरी 6000 mAh बैटरी दिया गया है और साथ में 18 वाट का फास्ट चार्जर। अब जब ये भारत में आएगा Poco M3 के नाम से तो यहां पे 22.5 वाट का आपको बॉक्स में चार्जर मिल सकता है। चाइना युआन के हिसाब से बेस वेरिएंट ट्रिपल नाइन और ये इंडियन रुपी पे अगर कन्वर्ट किया जाए तो 11,200 रुपए के आसपास आता है। तो उम्मीद करते हैं ये जब Poco M3 के नाम से आएगा तो 10,000 में इसका बेस वेरिएंट होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट जो है Redmi Note 9 5G। अब ये जो फोन है और Redmi Note 9 Pro 5G, ये दोनों ही स्मार्टफोन आपको मिलता जुलता देखने को मिलेगा, पर बिल्ड क्वालिटी में थोड़ा सा डिफरेंसेस मिलेगा। Redmi Note 9 5G में आपको पीछे में पॉलीकार्बोनेट डिजाइन मिलता है, यानी प्लास्टिक का बॉडी मिलता है और साथ में वाटर रिपेलेंट कोटिंग मिलता है, Redmi का लोगो मिलता है और आपको तीन कैमरास मिलेगा, पर इस बार आपको राउंड शेप में तीन कैमरास मिलेगा। अभी इसमें आपको जो डिस्प्ले मिलता है 6.53 इंचेस का एक आपको डिस्प्ले मिलेगा और ये जो डिस्प्ले है ये एक आईपीएस एलसीडी पैनल है, फुल एचडी प्लस डिस्प्ले है, पर लेफ्ट साइड में आपको एक जो पंच होल वो मिल जाएगा। इसी के साथ आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का 5 का प्रोटेक्शन मिलता है, वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट है और 450 निट्स मैक्स ब्राइटनेस मिलता है। बेजल्स काफी कम है। अब यहाँ पे आपको यूएफएस 2.2 स्टोरेज टाइप मिलता है, LPDDR4X RAM type मिलता है और जो स्टोरेज टाइप छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी, आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी, आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी आपको मिलता है। Dedicated micro SD card slot यहाँ पे भी आपको मिलेगा। अब इसका जो प्रोसेसर देखिए, यहां पे आपको मीडियाटेक का जो प्रोसेसर जो डायमेंसिटी 800U ये आपको मिल जाएगा। ये एक 5G processor है और मैं यहां पे कहूंगा इस फोन का खासियत है इसका प्रोसेसर डुअल 5G को ये सपोर्ट कर रहा है और ये जो प्रोसेसर है ये सेवन एन एम टेक्नोलॉजी पे आधारित है। माली जी फिफ्टी सेवन जीपीयू भी मिलता है आपको और ये 2.4 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है, तो इसका परफॉर्मेंस भी आपको काफी धांसू मिलेगा। हाथ में जब आएगा जरूर आपके साथ शेयर करूंगा। इसी के साथ यहाँ पे जो कैमरा आपको यहाँ पे 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर मिलता है और सामने में 13 मेगापिक्सल का आपको एक सेल्फी कैमरा मिल जाएगा। इसी के साथ आपको 4K video recording का ऑप्शन भी मिल जाएगा। अब यहाँ पे बैटरी 5000 mAh बैटरी आपको दिया जाएगा और 18 वाट का फास्ट चार्जर भी आपको मिलेगा। एंड्रॉइड 10 MIUI 12 पे यहाँ पे रन करेगा। USB type C 3.5 mm jack और यहाँ पे आपको जो एयर ब्लास्टर वो भी मिलेगा। इसका प्राइस, अब ये जो प्राइस चाइना युआन के हिसाब से 1299, अब इंडियन रुपी पे ये आता है 14,500 के आसपास। उम्मीद करते हैं ये इससे कम प्राइस में शायद लॉन्च हो सकता है और ये अगर होगा तो भाई 5G variant Xiaomi का ये काफी अच्छा होगा। नेक्स्ट आज का हीरो, और ये हीरो है Redmi Note 9 Pro 5G। Pro क्यों? क्योंकि इसका डिजाइन तो आपको सेम मिलेगा पर बिल्ड क्वालिटी, पीछे में आपको ग्लास मिलेगा, डुअल टोन कलर्स मिलेगा, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलेगा, वाटर रिपेलेंट कोटिंग के साथ आ रहा है और 4 कैमरास मिलेगा। साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा, 6.67 इंचेस का आपको पंच होल डिस्प्ले मिलेगा और वो पंच होल आपको मिडिल में मिलेगा। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ ये आ रहा है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन और बेजल्स काफी कम है, 450 nits max brightness, Widevine L1 का सपोर्ट है HDR10 के साथ। अब इस फोन में आपको USB type C 3.5 jack और आईआर ब्लास्टर भी मिल जाएगा। यहाँ पे UFS 2.2 storage type, LPDDR4X RAM type और यहाँ पे आपको जो वेरिएंट वो छह जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी, आठ जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी और आठ जीबी, दो सौ छप्पन जीबी मिलेगा। यहाँ पे भी आपको dedicated micro SD card slot मिल जाएगा और कैमरा देखिए यहाँ पे आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा। इस प्राइस रेंज में, बजट में आपको 108 मिड प्राइस रेंज में भाई काफी अच्छा है। ये क्या गिमिक है वो तो आने के बाद ही भाई पता चलेगा, पर यहाँ पे सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का ऑप्टिमाइजेशन का खेल होता है। और यहाँ पे एच एम टू जो सैमसंग का नेक्स्ट जनरेशन नहीं, ये सेकेंड जनरेशन वाला सेंसर है, तो अच्छा ही होगा। और इसी के साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ। अब सामने में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया जाएगा, 4K video recording आप कर सकते हो। प्रोसेसर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 750G ये प्रोसेसर दिया गया है जो 8 एन एम टेक्नोलॉजी पे आधारित है, 2.2 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है और यहां पे आपको एड्रीनो 619 ये जीपीयू मिलता है। अब इसका परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा होगा। ये भी 5G phone है और डुअल 5G को ये सपोर्ट करता है। 4820 एमएच का बैटरी मिलेगा, 33 वाट का फास्ट चार्जर मिलेगा और सभी सेंसर्स आपको यहां पे भी मिलेगा। तो ये था, और हाँ, एंड्रॉइड 10 और MIUI 12 में ये भी रन करेगा। इसका अगर चाइना युआन देखा जाए 1599, इसको कन्वर्ट अगर करते हो इंडियन रुपी पे तो 17,900 रुपीज। और ये भी अगर इससे कम प्राइस में लॉन्च होता है तो काफी बढ़िया होगा। ये सभी फोन उम्मीद किया जा रहा है दिसंबर पे भारत में लॉन्च हो जाएगा। अगर ये होता है 2021 से पहले तो भाई मैं कहूंगा Cheapest 5G smartphone from Xiaomi। तो आगे जाके आपका सपोर्ट जरूर मिलेगा और इसलिए मैं कहता हूं सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को पुश करके ऑल कर दीजिए और कमेंट्स और लाइक जरूर कीजिए। चलिए आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा है। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगा। धन्यवाद।